हेलो एवरीवन, मैं हूं ऋषभ और न्यू लेक business ideas में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैंने burger business के बारे में बताया है कि आप कैसे खुद का एक mcdonalds और burgerking जैसा Restaurant कैसे स्टार्ट कर सकते हो। इस वीडियो में मैंने सारे टॉपिक्स कवर किया है, जैसे कि आप क्या-क्या सेल कर सकते हो एक burger Restaurant से, आपको कौन-कौन से इक्विपमेंट्स चाहिए होगी, आपको कितनी एरिया की रिक्वायरमेंट होगी, raw materials, electric gas connection, licence, furniture, interiors, marketing and sale और कितने इन्वेस्टमेंट आपको लगेगी एक burger business start करने के लिए। सभी टॉपिक्स मैंने इस वीडियो में कवर किया है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और भी नए नए business ideas के लिए, और इस वीडियो को भी लाइक जरूर कीजिएगा। तो सबसे पहले हम जानते हैं कि आप burger business कैसे स्टार्ट कर सकते हो, कहाँ से स्टार्ट कर सकते हो। या तो आप खुद का एक burger Restaurant खोलो, जैसे कि mcdonalds, burgerking है, वैसा आप एक खुद का एक Restaurant खोल सकते हो, ठीक है। और इस Restaurant को खोलने के लिए आपको एक प्राइम लोकेशन में, मेन मार्केट में, मेन रोड पे स्पेस रेंट करना होगा। या तो आप cloud kitchen से भी ये business स्टार्ट कर सकते हो और cloud kitchen से सिर्फ ऑनलाइन सेल कर सकते हो बर्गर्स। अब नेक्स्ट जानते हैं कि आप अपने burger Restaurant से क्या-क्या सेल कर सकते हो। तो आप अपने burger Restaurant से सबसे पहले burger सेल कर सकते हो, wraps, sandwich, fries, chicken nuggets, fried chicken, और फिर आप डेजर्ट्स में lava cakes, jar cakes, ice cream और बेवरेज में सॉफ्ट ड्रिंक्स और शेक सेल कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट जानते हैं कि आपको कौन-कौन से इक्विपमेंट्स चाहिए होंगी। तो आपको इक्विपमेंट्स में सबसे पहले चाहिए होगा griddle plate, deep fryer, bun toaster, sandwich maker, working table, sink, blender station, pickup table, deep freezer और विजी कूलर। तो अब नेक्स्ट जानते हैं कि आपको कितनी एरिया की रिक्वायरमेंट होगी। तो मिनिमम Restaurant के लिए अगर आप burger Restaurant स्टार्ट करना चाहते हो तो उसके लिए मिनिमम आपको 250 स्क्वायर फीट की जरूरत होगी और cloud kitchen के लिए आपको 150 स्क्वायर फीट में हो जाएगा। और cloud kitchen आप अपने घर से भी स्टार्ट कर सकते हो, आप अपने घर के किचन से भी स्टार्ट कर सकते हो। अब नेक्स्ट जानते हैं कि आपको कौन-कौन सी रॉ मटेरियल्स की जरूरत होगी। तो रॉ मटेरियल्स में आपको वेजिटेबल्स चाहिए होगा, चिकन चाहिए होगा, burger bun, bread, masala, oil, cheese, sauce, pickles, मैदा, एग, ब्रेड क्रम्स और भी बहुत चीज़ रहती हैं जो आपको चाहिए होगा रॉ मटेरियल्स में। उसके बाद पैकेजिंग के लिए आपको burger, सैंडविच, फ्राइज की बॉक्स चाहिए होंगी, ठीक है। और प्लस बेवरेजेज के लिए आपको पेपर ग्लास आता है वो चाहिए होगा, प्लस स्ट्रॉ चाहिए होगा। उसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं इलेक्ट्रिक एंड गैस कनेक्शन की। तो आपका इलेक्ट्रिक लोड डिपेंड करता है कि आप कौन-कौन से इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट्स ले रहे हो। तो आप जो इक्विपमेंट्स लोगे, griddle plate, deep fryer, bun toaster, ये सब अगर बिजली से चलती है तो आपको अराउंड 10 किलोवाट बिजली का लोड भी लेना पड़ सकता है, ठीक है। नहीं तो आपका 5 किलोवाट लोड में हो जाएगा। और उसके बाद आपको कमर्शियल गैस कनेक्शन लेना होगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं लाइसेंस एंड रजिस्ट्रेशन की। तो लाइसेंस में आपको फसई फूड लाइसेंस, जीएसटी और ट्रेड लाइसेंस चाहिए होगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं फर्नीचर्स एंड इंटीरियर्स की। तो आपको Restaurant स्टार्ट करने के लिए वहाँ पर आपको टेबल चेयर चाहिए होंगे जहाँ पर आपके कस्टमर्स आके बैठेंगे। उसके बाद आपको बिलिंग काउंटर चाहिए होगा, ठीक है। उसके बाद आपको इंटीरियर डेकोरेशन भी वहाँ Restaurant का करना होगा, प्लस आपको एक पीओएस बिलिंग मशीन भी चाहिए होगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं मार्केटिंग एंड सेल्स की। तो आप मार्केटिंग दो तरीके से कर सकते हो। पहला है ट्रेडिशनल मार्केटिंग, जहां पर आप अपने शहर में पैम्पलेट्स डिस्ट्रीब्यूट करोगे और प्लस बैनर लगाओगे।
उसके बाद है डिजिटल मार्केटिंग। डिजिटल मार्केटिंग में आप यूट्यूब पर अपना वीडियो डाल सकते हो अपने Restaurant का, ठीक है। उसके बाद आप फेसबुक, इंस्टाग्राम पे ऐड चला सकते हो। अब नेक्स्ट बात करते हैं सेल्स की, आप कैसे सेल करोगे। तो ऑफलाइन आप अपने Restaurant से सेल कर सकते हो, प्लस आप ऑनलाइन जोमेटो, स्विगी और ओएनडीसी पे लिस्ट करके सेल कर सकते हो। और आप ऑफर्स भी दे सकते हो, तो ऑफर्स देने पे आपका Restaurant जल्दी वायरल होगा और वहाँ कस्टमर्स ज़्यादा होंगे, तो आप फ्लैट 50% ऑफ, 60% ऑफ और 40% ऑफ आप दे सकते हो अपने कस्टमर्स को। उसके बाद लास्ट में बात करते हैं इन्वेस्टमेंट की। तो इनिशियल जो आपका इन्वेस्टमेंट होगा शुरू में, तो उसमें सबसे पहले आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट देना पड़ेगा अगर आपने Restaurant रेंट किया है तो, ठीक है। उसके बाद आपको इक्विपमेंट्स लेने होंगे, तो इक्विपमेंट्स का आपको मिनिमम 2 से 2.5 लाख लग जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आपको फर्नीचर और इंटीरियर, तो इसमें भी आपको 1.5 से 2 लाख रुपए लग जाएंगे, ठीक है। प्लस लाइसेंस में आपका अराउंड 10 टू 15,000 लगेगा। Plus electric and gas connection का आपको अराउंड 20,000 लगेगा, ठीक है। उसके बाद आपको रॉ मटेरियल्स और कुछ पैकेजिंग भी लेनी पड़ेगी शुरू में बल्क में, तो इसका भी आपको अराउंड 20,000 लग जाएगा। उसके बाद जो आपका मंथली खर्च आएगा उसमें आपका सबसे पहला रेंट होता है, तो जितना भी आपका रेंट होगा वो आपको मंथली पे करना होगा। प्लस आपने जितने भी स्टाफ हायर किए हैं उनकी सैलरी आपको देनी पड़ेगी। प्लस रॉ मटेरियल्स और पैकेजिंग का भी आपको मंथली खर्च आएगा, ठीक है। उसके बाद आप जो मार्केटिंग करोगे, क्योंकि थोड़ी थोड़ी आपको मार्केटिंग करती रहनी पड़ेगी, उसका भी आपको खर्च आएगा। प्लस आपको इलेक्ट्रिक एंड गैस बिल का भी आएगा मंथली। तो burger business स्टार्ट करके आप बहुत ही अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो। ये बिजनेस बहुत ही ग्रो कर रहा है इंडिया में, तो आप भी ये बिजनेस स्टार्ट करके बहुत ही अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हो, बहुत अच्छे से ग्रो कर सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को भी लाइक जरूर कीजिएगा। Thank you.